ऐसे ही कोई मीटिंग से अप्रिल दोजार चब्वीस में बता पाएं कि इस देश को राज्य सरकारें और केंद्रा सरकार ने मिलकर नक्सल वाद की समस्या से पूर्ण तया मुक्त कर दिया है मैं जब 36 गड़ नई सरकार बनने के बाद 21 जन्वरी को गया था तब काफी डिटेल प्लानिंग 36 गड़ सरकार और भारत सरकार के मिलकर किया था दो दिन तक विकास और नक्सली ओपरेशन दोनों की दुरुष्टी से एक डिटेल रन निति का हमने चोकाउट करने का काम किया था जन्वरी से अब तक लगबग 194 में नक्सली 36 गड़ में सुरक्सा बलो के साथ मुर्बेड में मारे गए हैं चाहे नौर्तिष्ट हो चाहे कस्मीर हो चाहे वामपंटी उग्रवादी चेत्र हो सब जगे लगबग कुल मिलाकर 13,000 से ज्यादा लोगों ने हत्यार छोड़े हैं इंसा की घटना है जो पहले 16,463 हुई थी अब 7,700 तक सिमिट हुई है और अगले साल से तो और कम होगी अगर मैं 10 साल का अकड़ा कह रहा हूं लगबग 53% की कमी है कई गाव इस चुनाव में ऐसे थे जन्यरली इलेक्शन में जिनोंने 30 साल के बाद वाटिंग किया है वहाँ पर वाटिंग हुआ है वहना पोलिंग पाटी जाती थी निल वाटिंग का डबबा लेकर वापिस आती थी NIA को भी हमने एक्टिव करकर इनके वीतिय पोशन को भी रोकने का हमने ओफेंसिव रननिती अपनाया है कुछ राज्यों में बचा कुछा जो बच गया है उसको पूर्ण उन्मुलन की दिसा में हमने काम करना चाहिए इसके मुल समेट उखार देने के संकल्प करकर इस सम्म किया था इसको हमने उन्नीस के बाद बड़ावा इंट्रोडीस किया है विसेश के अंद्रिय सहायता SCA ये भी एक नई योदना हुई है और इसके तहट 3590 करोड रुपया ये 10 साल के अंदर लग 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 उन्नीस के बाद हमने खर्चना का खर्चने का काम किया है और क पून रुप से नई योदना सुरी है 45 पोली स्टेशन पहले चासेट बनाए गए 10 साल में अब 10 साल में 544 बनाए गए हैं सडक नेटवर्ट पहले 2900 किलोमेटर बनाया गया इस 10 साल के अंदर सडक नेटवर्ट 11500 किलोमेटर बनाया है मोबाइल कनेक्टिविटी के लिए विगत 10 साल में 4 से 14 तक कोई प्रयास नहीं हुए थे 14 से 24 में 15300 टावर लगा दिये गए हैं और उसमें से 5149 टावर को 4G का भी बनाने का काम समाप्त हुआ है एक लव्य मॉडिल स्कूल 2014 के पहले 38 सिक्रूत हुए थे एक भी नई बना था अब 216 सिक्रूत हुए और उसमें से 165 एक लव्य मॉडिल स्कूल अस्तितों में आ गए हैं एर एफ़र्ट्स इसके लिए नील खर्चा था अब लगबग लगबग एक हजार करोड रुपया एर एफ़र्ट्स का हम खरिद रहें और प्रॉमा सेंटर जगदलपूर में बनाया है 131 करोड के खर्च से यह बताता है कि हमने कितनी सिद्दत के साथ इसको आगे बढ़ाने का काम किया है और इसके लिए हमारे लिए एक आनन्द का विशा है कि आखड़े भी हमारे इस सारे एफ़र्ट्स को रिस्पॉंड करते हैं हिंसा की घटना है जो पहले 16,463 हुई थी अब 7,700 तक सिमिट हुई है और अगले साल से तो और कम होगी अगर मैं 10 साल का अकड़ा कह रहा हूं लगबग 53 प्रतिसत की कमी है और नागरिक और सुरक्सा बलो के मृत्यु में 70 प्रतिसत की कमी हुई है हिंसा को रिपोर्ट करने वाले जिले जो चानवे है इसकी जगए 42 हुई है 57 प्रतिसत कमी हुई है मुख्यमंत्री तिलंगा ने सची कहा है यह जिलों की संक्या इसलिए थोड़ी ज्यादा रिखती है कि 42 में से 21 जिले नए बने है अगर पुराने जिलों का हिसाब करे तो सिर्फ 16 जिले बचे हैं तो 96 जिले में से 16 जिले ही वामपंतिक उग्रवात के लिए बने हिंसा की सुचना देने वाले पूली स्टेशन भी 465 से 171 बने हैं इसमें 50 पूली स्टेशन नए बने हैं तो एक प्रकार से हम 120 पूली स्टेशन ही बचे हैं जहां हिंसर गटनाय हुई है पर मैं मानता हूं कि यह सभी राज्यों के और केंद्रे सरकार के साजा संयुक्त प्रयास का परिनाम है और हम इसको और ध्रड़ता के स साथ और पूर्ती के साथ और एक ही दिशा में आने वाले समय में हम आगे ले जाएंगे इसका मुझे पूरा विश्वास है माववादी इफेक्टेड डिस्ट्रिक की संख्या में भी जो कमी है इसमें भी कुछ जिलों को हमने जैसे कुछ मुख्यमंत्रियों का सुझावाय था है एरिया और कंसंद के रूप में चालू रखने का नेने किया है इसलिए वो है अधर्वाइस वहाँ पर आज सांती हो प्रेणा लेकर आई हैं 36 गड़ में केवल हत्यारी ओपरेशन नहीं चलाएगे सरंडर हुए वो भी एक अलग बात है इसके अलावे वामपंटी उग्रवाद से प्रभावित सभी जिल्लों के अंदर 36 गड़ सरकार में एक विकास का नया अभियान चला है तीन सो के आसपास व्यक्तिगत और फैमिली के साथ जूड़ी हुई बारत सरकार और 36 गड़ सरकार की योजनाओं को 100% सेक्चूरेशन का लग्स रखा है इसके कारण घाव में स्कूल पहुँचा है सस्ता नाच की दुकान पहुँची है सस्ती दवाईयों की दुकान पहु हुआ है कि कई गाव इस चुनाव में ऐसे थे जन्यरली इलेक्शन में जिनोंने 30 साल के बाद वॉटिंग किया है वहां पर वॉटिंग हुआ है वहना पूलिंग पार्टी जाती थी नील वॉटिंग का डब्बा लेकर वापीस आती थी पहले बार 70-70 प्रतिसर वॉटिंग किया गया है सुरक्सा वेक्यूम को कम करने के लिए 2019 से अब तक हमने 280 नए केम्प बनाए है 15 नए जोइन टास्क फोर्स बनाए है और CRPF की 6 बटालियन नई अलग अलग राज्यों में राज्यों पुलिस की साहयता में हमने बेजा है इसके साथ साथ NIE को भी हमने उफेंसिव रण निती अपनाया है जिसके कारण उनके पास आर्थीक संसादनों की कमी अब सब जगे से रिपोर्ट आ रही है कि आइथिक संसादनों की कमी हुई है, डिफेंसिव निती को बदल कर ओफेंसिव रन निती अपनाई है, कई ओपरेशन तेरा दिन, दस दिन, बारा दिन के चलाए गएं, जिसके कारण घीरा करकर अगर बारा दिन ओपरेशन चलता है, तुमको भागने का समय नहीं मिलता है, NIA द्वारा प्रोसिक्यूशन के सभी बिंडों को समाहित करते हुए एक अच्छा ट्रेनिंग पोग्राम बनाया है UAPA में जो केस रेजिस्टर होते हैं इसको सजा कराने तक की पूरी कारयोधना NIA ने बनाई है और धेर सारे राज्यों की ट्रेनिंग भी की है मेरा सभी राज्य के मुख्यमंत्रियों से अग्रह है कि आपके यहां जो केस पैंडिंग है वो केसों में NIA की टीम को बुला कर आपकी प्रोसिक्यूशन एजन्सी की ट्रेनिंग कराएंगे तो इससे हमें फाइदा होगा केंद्र सरकार ने कई फैट्सिप योधनाओं के अलावे सड़क, टैली कम्मुनिकेशन सुईधाओं की सुधार, वित्तिय समावेशन, कौसल विकास, सिक्सा, स्वास्त और पोशन इस सभी बिंदो ओपर एक बहुत थ्रस्ट देकर काम करना सुरू किया, इसके भी अच्छे नतीजे मिले हैं मानिय प्रदान मंत्री जी ने 2 अक्टूबर को जारखन के भूमी से धर्ती आबाद जन जातिय ग्राम उतकर्स अभियान चलाया और वामपंठी उग्रवाद प्रभावीत क्षेत्र में 15,000 से ज्यादा गाउं और लगबग लगबग 1.5 करोड की आबादी को व्यक्तिगत सुरिधाओं के लिए और ग्रामिन क्षेत्र के संपोनस सैचूरेशन के लिए दर्ती आबा जन जातिय ग्राम उतकर्स अभियान एक मेल का पत्थर साबीत होने वाला है मेरा सभी मुख्यमंत्रियों से आगरा है कि इसको अपने अपने राज्य में आप स्वयम मॉनिटर करिए और इसको आगे बढ़ाईए टेलिफॉन कनेक्टिविटी, सडक संपर्क और सिक्सा ये तीनों के लिए राज्यों का सयोग बहुत जरूरी है इसके बगर केंदर सरकार ये सारे काम समाप्त नहीं कर सकती मेरा सभी मुख्यमंत्रियों और मुख्यसचीव से आग रहा है कि ए विकास के कामों की आपके द्वारा कम से कम महिने में एक बार रिवी हो मेंली फोरेश डिपार्टमेंट से परमिसन की जो थोड़ी तकलीब होती है इसको आप लोग मदद करिये हमने 3C मतलब तिन स्तर पर कनेक्टिविटी में सुधार लाना रोड कनेक्टिविटी, मोबाइल कनेक्टिविटी और फाइनेंशल इंक्लूजन बेंक और पोस्ट अपिस को वहां तक पहुँचाना इसको विशेश ध्यान दिया है मित्रो नकसलवाद आज साबित हो चुका है कि नकसलवाद आदिवासिक शेत्रों के विकास के बीच में सबसे बड़ा रोडा है ये भी साबित होगा है कि नकसलवाद संपून मानवता का दुश्मन है और हुमन राइट का सबसे बड़ा हनन अगर कोई एक गतिविद्धी से होता है तो नकसलवाद से होता है आठ करोब लोगों को मुलभूत सुविदाओं से वन्चीत रखना ये इससे बड़ा उनके हुमन राइट का कोई हनन हो नहीं सकता हजारों सेकडों आदिवासी भाई निर्डोस इनकी लगाई हुई आईडी से मारे जाते अलग प्रकार से इनकी कोटे इनको घरकानूनी त सकता और नक्सलवाद के कारण ही विकास रुका है ये भी अब साबीत होगा है अतर हम सब के लिए जरूरी है कि इसको हम एक बार फाइनल पूस्त लेकर समाप्त करें मेरी सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और डीजीपी पोलिस प्रमुकों से मेरा निवेदन है कि मुख्य नक्सल विरोधी अभ्यानों का रिविव करें dgp कम से कम 15 दिन में एक बार नक्सल विरोधी अभ्यानों का रिव्यू करें और मेरा सभी C.A.P.F के प्रमुकों से भी आग्रह है कि जहां-जहां सी एपीF की फोस्ट डिप्लोइय है वह चिलो में एक रात्री वहां के राज्य के डीजीपी के साथ एक रात्री रुक कर ये नए हमारे जो अप्यान है नक्सल विरोती अप्यान इसको नई उरजा दे जब तक डीजीपी स्तर से जिले पे रह कर इसका रिव्यू नई होगा हम परिणाम प्राप नहीं कर पाएंगे कुछ राज्यों में बचा कुछा जो बच गया है उसको पूर्ण उन्मुलन की दिशा में हमने काम करना चाहिए इसके मुल समेट उखार देने के संकल्प करकर इस सम्मेलन से हमने जाना चाहिए मान्य प्रधामनत्री जी ने 2047 का पूर्ण विक्सित भारत का लक्स रखा है मेरा आप सभी आगर है कि हम देश की जनता को सब एकत रिता करें ऐसे ही कोई मिटिंग से अप्रिल 2026 में बता पाएं कि इस देश को राज्य सरकारें और केंद्र सरकार ने मिलकर नक्सलवाद की समस्या से पूर्ण तया मुक्त कर दिया है अब विकास के आड़े कोई बादा नहीं है अब कभी भी मानव अधिकार का उलंगन नहीं होगा और अब आइडियोलोजी के नाम पर किलिन भी नहीं होंगे इस सभी सेयुक्त गोसा हम सब एप्रिल 26 में कर पाएं ऐसी मेरी आपक सुपकामना है